दो कच्चे आलू से इतना कुरकुरा, इतना ज़्यादा चटपटा, बिना तेल का हेल्दी नया नाश्ता लेकर के आ गई हूँ। बच्चों का लंच बॉक्स हो, सुबह का नाश्ता हो या फिर मेहमान भी आ जाए तो इस नाश्ते को आप उन्हें भी दे सकते हैं और इतना ज़्यादा Crispy बनेगा नाश्ता कि आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो चलिए इस टेस्टी हेल्दी नए नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। video पसंद आए तो video को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप बेसन ले लिया है। बेसन को एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड करेंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, साथ ही ऐड कर देंगे आधा कप ही बारीक कटी हुई गाजर, आधा कप बारीक कटी हुई प्याज और साथ ही में ऐड कर देंगे आधा कप ही बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक मीडियम साइज़ का ग्रेट किया हुआ आलू। ये कच्चा आलू है जिसे मैंने ग्रेट करके अच्छे से धोकर निचोड़ कर लिया है। कच्चे आलू का फ्लेवर इस नाश्ते में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है। अब हम कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं, जैसे कि दो छोटे चम्मच मैं यहाँ पे धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। एक छोटा चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूँगी ज़ीरा पाउडर। मैं इसमें हल्दी पाउडर नहीं ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। आगे मैं आपको बताऊंगी कि क्यों मैंने इसमें हल्दी पाउडर ऐड नहीं किया है। और एक छोटा चम्मच ही मैं इसमें चाट मसाला भी ऐड कर दूंगी। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। अभी तक मैंने इसमें किसी भी तरह की मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है। तो नाश्ते को थोड़ा सा चटपटा और तीखा बनाने के लिए मैं यहाँ पे इसमें ऐड कर रही हूँ एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसकी जगह पे हरी मिर्ची या फिर लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक गाढ़ा सा घोल तैयार कर लेते हैं। पानी को थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करते जाएं और मिक्स करते जाएं। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए अच्छा गाढ़ा सा घोल मैंने इसका रेडी कर लिया है। तो जिस तरह का बैटर होता है पकौड़े के लिए उसी तरह का बैटर आपको रेडी करना है। अब हम नाश्ते को फ्लफ़ी बनाने के लिए इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा को एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा पानी ऊपर से डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। इससे जो हमारा नाश्ता है काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्जी और फ्लफ़ी बनेगा। तो देखिए बेकिंग सोडा को मिक्स कर लिया है मैंने। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं बैटर की इस तरह की होनी चाहिए। अब हम इसे स्टीम करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे एक केक टिन लिया है इसे स्टीम करने के लिए। आप कोई भी कटोरी ले सकते हैं या कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे राउंड शेप की केक टिन ली है जिसे मैंने अच्छे से तेल से ग्रीस कर लिया है। ऑयल से ग्रीस करने से सारा नाश्ता स्टीम होने के बाद बहुत आसानी से बाहर आ जाएगा। अब हम केक टिन जो हमने ग्रीस किया है उसमें डाल देंगे बैटर और सारा बैटर डालने के बाद हम थोड़ा सा इसे टैप कर लेंगे ताकि जो भी इसके नीचे में एयर बबल्स हो वो निकल जाए। अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो मैंने एक बर्तन ले लिया है जिसमें पानी उबल चुका है। पानी डालने के बाद उबाल लें। उसके ऊपर से कोई भी छन्नी या फिर कोई भी तरह की जाली रख दें, उसके अंदर डाल देंगे इस तरह से। ये जो टिन है उसके ऊपर से हम लिड लगा देंगे और इसे स्टीम होने देंगे लगभग 15 से 20 मिनट तक के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे।
पंद्रह से बीस मिनट के बाद ढक्कन हटा देंगे और आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छे से पका हुआ नज़र आ रहा है। एक बार चेक कर लेते हैं हल्का सा। तो उंगलियों की मदद से चेक कर लेंगे। ये देखिए ऊपर की सतह इसकी बिल्कुल भी गीली नहीं है। आप चाहें तो किसी चाकू या फिर किसी टूथपिक की सहायता से भी चेक कर सकते हैं। तो गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे निकाल कर हल्का ठंडा कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसे पाँच मिनट तक हल्का सा ठंडा कर लिया है। अब हम इसे डिमोल्ड करेंगे। तो आप चाहें तो इसके साइड्स पहले चाकू की मदद से छुड़ा लें, बट मैं इसी तरह इसे निकालूँगी। बहुत ईजिली ये ऐसे भी निकल जाता है और ठंडा होने के बाद ये अच्छे से और भी सेट हो जाएगा। तो इसे डिमोल्ड करने के लिए ऊपर से एक प्लेट रखेंगे और इसे उल्टा कर लेंगे और हल्का सा टैप करते ही ईजिली ये निकल आएगा। ये देखिए कितना अच्छा नाश्ता हमारा तैयार हुआ है। ईजिली ये निकल आया और काफ़ी ज़्यादा स्पॉन्जी है। आपको पास से मैं दिखा देती हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी है ये। आप इसकी जालियाँ देख सकते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ मैंने इसमें हल्दी पाउडर क्यों नहीं ऐड किया था, क्योंकि हम इसमें बेकिंग सोडा ऐड कर रहे हैं। जब भी हम बेकिंग सोडा थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में किसी भी चीज़ में ऐड करते हैं जिसमें हल्दी हो, तो वो हल्दी के साथ रिएक्शन करके अच्छा कलर नहीं देता है, वो बिल्कुल रेडिश सा हो जाता है। और मैं नहीं चाहती कि इसका कलर बिल्कुल भी डार्क सा हो जाए, इसीलिए मैंने ऐड नहीं किया था। अब मैं इसे ट्रायंगल शेप में कट कर लूँगी। आप किसी भी शेप में इसे कट कर सकते हैं। और मैंने इसे कट कर लिया है और आप देख लीजिए कितना अच्छा और स्वादिष्ट नाश्ता तैयार हुआ है बिना तेल का। तो आप ऐसे इसे खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है, बिल्कुल ढोकले की तरह, बहुत ही स्पॉन्जी है। नाश्ता बिल्कुल तैयार हो चुका है, आप इसे एज it is खाएं, बहुत स्वादिष्ट लगती है। बट मैं इसे थोड़ा सा और टेस्टी और Crispy बनाने वाली हूँ, तो मैं इसे थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। तो एक पैन में थोड़ा सा तेल ले लिया है मैंने, इसे शैलो फ्राई हम करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच काले वाले तिल। आप इसकी जगह पे सरसों के दाने भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर सफ़ेद वाले तिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे लुक और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छा आता है। अब हम इसके ऊपर से नाश्ते को डाल देंगे और इसे लगभग दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे उलट-पलट करते हुए फ्राई कर लेंगे। और जब ये बहुत अच्छे से Crispy से गोल्डन ब्राउन कलर के फ्राई हो जाएं दोनों साइड से, तब हम इन्हें निकाल लेंगे। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा Crispy है। अब हम बाकी के भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे पहले से ही स्टीम करके रख सकते हैं। जब आपका मन करे आप इन्हें फ्राई करके खाएं या मेहमानों के आगे सर्व करें। सो गाइज़, आप देख सकते हैं बेसन का बहुत ही टेस्टी, बहुत ही Crispy, बिल्कुल नए तरह का नाश्ता बनकर हो चुका है तैयार, जो कि बहुत ही ज़्यादा चटपटा और टेस्टी है। आप इसे दो तरह से खा सकते हैं, चाहे तो स्टीम किए हुए खा सकते हैं बिना तेल के, या फिर इस तरह से थोड़े से फ्राई करके चटपटे Crispy बना के खा सकते हैं। रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। So bye bye guys, see you soon on my next video. Till then take care. Thanks for watching my videos. Thank you so much.